भोचपुरी इंडस्ट्री में कुछ हो और पावस्टार पवन सिंग की चर्चा ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता आपको बता दे कि दौलत गंज में हाल ही में एक स्टेज शो हुआ जहां पर अक्षरा सिंग और अनुपमा यादों ने स्टेज पर जम कर पफॉर्मेंस दी लेकिन अक्षरा सिंग को ये स्टेज शो काफी वक्त तक याद रहेगा वक्त तक इसलिए कि अक्षरा सिंग जैसे ही स्टेज पर आई पवन सिंग के नाम के काफी चर्चे हुए पवन सिंग जिंदाबाद के नारे तो लगे ही लगे सोने पे सुहागा ये हो गया कि अनुपमा यादों जो कि पवन सिंग के कई गाणों से भोचपूरी इंडस्टरी में आज कल चाई हुई है उनके साथ उनके कई बहतरीन गाने हैं तो ऐसे में अनुपमा यादों का तो सौंग गाना अपना बनता ही था उन्होंने भी पवन सिंग के साथ अपनी हरी हरी ओडनी वाला सौंग गाया अब क्या करती अक्षरा सिंग स्टेज पर आना था उन्हें परफॉर्मेंस देनी थी लेकिन अक्षरा सिंग ये गाना कम्प्लीट होने के बाद आई स्टेज पर जी हां उन्होंने नहीं चाहा कि पवन सिंग के किसी भी सौंग पर वो पफॉर्म करें लेकिन हद तब हो गई जब वो स्टेज पर जैसे ही आई पवन सिंग जिन्दाबाद पावस्टार पवन सि जैसे कई नारे ओडियंस ने लगाना शुरू कर दिये अक्षरा सिंग क्या करती मुस्कुरा कर रह गई भूचपुरी जगत की हट और मसालेदार गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल नब